नमस्कार, कैसे हैं आप? rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा तमिलनाडु से कश्मीर की तरफ थी, कन्याकुमारी से कश्मीर की तरफ। और उन्होंने कहा भी था कि आमतौर पे कुछ भी शुरू कश्मीर से कन्याकुमारी की तरफ होता है, हमने तमिलनाडु से कश्मीर की तरफ शुरू किया है। क्या यही जड़ में कुछ ऐसा कुछ था जिसकी तैयारी वहां की गई, अब उसके रिजल्टेंट आने शुरू हुए हैं। यूपीए अब आईएनडीआईए गठबंधन बन गया है, जिसे वो इंडिया कहता है और bjp वाले, एनडीए वाले इसे घमंडिया या इंडिया अलायंस कहते हैं। अब इस इंडिया अलायंस या इंडिया अलायंस के लिए एक बात खुल करके तमिलनाडु के शिक्षा मंत्री पुनीमुडी ने कही है। उन्होंने खुल करके कहा कि ये अलायंस बना ही इसीलिए है ताकि हम भारत से सनातन को समाप्त कर दें। अब कल्पना कीजिए, धरती पर कोई दूसरा राष्ट्र ऐसा होगा जिस देश के अंदर उसकी सांस्कृतिक विरासत को समाप्त करने के लिए सत्ता में आने वाला कोई संगठन ऐसी बात कह रहा हो। दरअसल तमिलनाडु के में डीएमके की सरकार है और congress सालों से वहां उसकी सहयोगी। डीएमके के संगठन के मुख्यमंत्री स्टालिन हैं, करुणानिधि के पुत्र, और स्टालिन के पुत्र उदयनिधि ने खुल करके कह दिया कि सनातन मच्छर, डेंगू और मलेरिया की तरह है, इसे खत्म नहीं करना है, इसका उन्मूलन कर देना है। और जब ये बात उदयनिधि स्टालिन कह रहे थे तो इसे आगे बढ़ा दिया congress पार्टी के नेता और तिहार रिटर्न चिदम्बरम और उनके तिहार रिटर्न पुत्र कार्ति चिदम्बरम ने। कार्ति चिदम्बरम ने ठीक वही बात कही और उसका उसका समर्थन किया, कहा सनातन की तुलना इसी से की जा सकती है। इस बात को दो कदम और आगे बढ़ गए ए राजा। ए राजा भी तिहार रिटर्न है, टू जी मामले में सबसे बड़े आरोपी बनाए गए, बाद में लोअर कोर्ट से तो बरी हो गए हैं, लेकिन high court में फंदा अभी भी लटका हुआ है। ए राजा ने इस बात को और आगे बढ़ाया और कहा यह एड्स की तरह है, इसका, इसकी समाप्ति जरूरी है। कमाल की बात है कि देश की सुप्रीम कोर्ट भी इस तरह के बयानबाजी पर चुप्पी है और डीएमके और congress का गठजोड़ सालों से है। अब ऐसी कौन सी मजबूरी soniagandhi की है कि जिस डीएमके के साथ उसका गठबंधन है उसके विचारधारा से जुड़े हुए लोग ने राजीव गांधी की हत्या की और तमिलनाडु के जेल में राजीव गांधी के हत्यारे जब बंद थे तो soniagandhi की बेटी प्रियंका वाड्रा उनसे मिलने गई और उसकी सजा माफी की बात की। कल्पना कीजिए, आखिर प्रियंका वाड्रा को ये हैसियत अधिकार किसने दिया कि वो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री के हत्यारे के लिए सजा माफी की बात करे। राजीव गांधी की इसलिए हत्या नहीं हुई क्योंकि वो soniagandhi के पति थे या प्रियंका वाड्रा के पिता थे। राजीव गांधी की हत्या इसलिए हुई क्योंकि राजीव गांधी भारत के प्रधानमंत्री जब थे और बतौर प्रधानमंत्री उन्होंने श्रीलंका नीति पर, तमिल नीति पर जो फैसले लिए उससे वहां का एक संगठन नाराज था। तमिलनाडु में जो तमिल हैं उनका सेंटिमेंट श्रीलंका के तमिलों के साथ है और श्रीलंका के तमिलों का ऐसा मानना है कि श्रीलंका की सरकार उनके साथ अत्याचार कर रही थी और भारत के प्रधानमंत्री के नीति के कारण उस पे श्रीलंका की सरकार की ताकत बढ़ी और इसीलिए एक बार राजीव गांधी के ऊपर श्रीलंका में हमला भी हुआ जब वो परेड का निरीक्षण कर रहे थे। उस समय वो तस्वीर खूब वायरल हुई थी, जब वायरल होने का दौर नहीं था तब की बात है वो। उसके बाद राजीव गांधी जब 1991 के लोकसभा चुनाव में पुनः सत्ता में वापसी के लिए संघर्षरत थे, नवासी में उनकी सरकार गई, विश्वनाथ प्रताप सिंह भारत के प्रधानमंत्री बन गए और उनकी सरकार कुछ ही महीनों में गिर गई। फिर राजीव गांधी ने चंद्रशेखर को भारत का प्रधानमंत्री बनवाया और फिर जमीन नीचे खींच ली, चंद्रशेखर की सरकार चली गई। चुनाव के मझधार में देश को डाल दिया गया। उत्तर भारत में चुनाव लगभग खत्म हो चुके थे और congress को उम्मीद फिर से दिखाई नहीं दे रही थी। दक्षिण में चुनाव बाकी था और श्री पेरम्बदूर में राजीव गांधी की नृशंस हत्या कर दी गई। वो विभत्स तस्वीर थी, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री की हत्या से पूरा देश स्तब्ध था। हत्यारे को सालों बाद सजा भी मिली, लेकिन उसके बचाव में soniagandhi खड़ी हो गई। सोनिया उस पार्टी के साथ खड़ी हो गई जो सालों से sanatan विरोध के एजेंडे पर थी। उदयनिधि स्टालिन के बेटे हैं और करुणानिधि के पौत्र हैं। करुणानिधि सालों से sanatan विरोध का एजेंडा चलाते रहे। वो उस पेरियार के चेले थे जिसने आज़ादी से पहले भारत में सनातन के खिलाफ मुहिम चलाया था, इसलिए कि उन्हें पेरियार छुआछूत के खिलाफ मुहिम चला रहे थे और पूरे सनातन को वो ब्राह्मणवाद मान रहे थे। अब जोर जरा देखिए कि क्यों ऐसा है कि सोनिया की तमाम नीति करुणानिधि से मिलती है और एकाएक सनातन का इस कदर विरोध क्यों हुआ, और जो विरोध सिर्फ तमिलनाडु से था, में था उसे भारत में क्यों फैलाया जा रहा है। जो बात करुणानिधि के पौत्र स्टालिन के बेटे उदयनिधि ने कही है, उसी बात को बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव ने आगे बढ़ा दिया। चंद्रशेखर यादव बिहार के शिक्षा मंत्री और उन्होंने रामायण को लेकर के कई बार अपमानजनक टिप्पणी की और अब तो दोबारा उन्होंने ये कह दिया कि रामायण पोटासियम साइनेट की तरह, साइनाइड की तरह है। एक बूंद यदि उसे ले लिया जाए, एक छोटा सा टुकड़ा भी जीभ पे डाल दिया जाए तो इंसान मर जाता है। कमाल की बात यह है कि वो रामचरितमानस के लिए ऐसा बोलते समय उनकी जीवा नहीं पिघली, जिस रामचरितमानस को लेकर के पूरा सनातन पूरी दुनिया में इतना सम्मान है। तुलसीदास ने पूरे समर्पण भाव से अपने आराध्य राम के लिए जो, जो कुछ भी लिखा, पूरा सनातन भारत उससे गदगद हुआ। अब महत्वपूर्ण यह है कि तमिलनाडु से बिहार होते हुए फिर Uttar Pradesh में स्वामी प्रसाद मौर्य के द्वारा अखिलेश यादव जो बुलवा रहे हैं, वो भी सनातन विरोध का है। तो यह जस्टिफाई कर रहा है कि कैसे तमिलनाडु के शिक्षा मंत्री ने यह कहा कि तमिलनाडु में जो कुछ भी कहा जा रहा है सनातन को लेके, ये एजेंडा हमारा इंडिया अलायंस का है। तो क्या मोदी लहर में हार मान चुकी, मोदी से हताश मान चुकी soniagandhi सनातन समाप्ति की एजेंडा पे काम कर रही है? सनातन समाप्त तो कोई कर नहीं पाएगा। सैकड़ों साल से हुआ, नालंदा जलाया गया, बहुत कुछ नष्ट किया गया, काशी विश्वनाथ के मंदिर से लेकर अयोध्या और मथुरा तक को नष्ट करने की साजिश हुई, लेकिन सनातन चूंकि मानव धर्म है वो जीवंत होकर के खड़ा रहा। लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि तमिलनाडु से यह शुरुआत क्यों की गई? आखिर एकाएक सनातन को लेकर के जो सब कुछ शांति थी, इस तरह की चीजें करुणानिधि के काल के बाद ये चीजें चर्चा में नहीं हो रही थी, ऐसा क्यों हुआ? दरअसल तमिलनाडु में एक नेता उभर कर सामने आया है, उसे दक्षिण का योगी आदित्यनाथ कहा जा रहा है। अन्नामलई युवक हैं और उन्होंने जिस तरह से सनातन का ध्वज तमिलनाडु में थाम लिया है, उससे करुणानिधि का वंशज डर गया, ये परिवारवाद की जमीन हिल गई है। और तमिलनाडु में जिस तरह से डीएमके का उन्मूलन हो रहा है, उसे अपने वजूद के लिए लग रहा है कि कहीं ना कहीं विद्रोह कराया जाए, और इसमें सोनिया उनके साथ हैं। तभी सोनिया पुत्र सालों से ये कहते रहे कि लोग लड़के लड़के मंदिर लड़कियां छेड़ने के लिए जाते हैं।
लोग मंदिर में जाते हैं, मत्था टेकते हैं, देवी की पूजा करते हैं। आपको कोई बहन कहता है, कोई मां कहता है, मगर सच्चाई यह है कि वही लोग जो मां और बहन कहते हैं, वही लोग आपको बस में छेड़ते हैं। हिंदुत्ववादी झूठ का प्रयोग करता है। हिंदुत्ववादी अपने डर के सामने अपना सिर झुकाता है। हिंदुत्ववादी अपने डर को नफरत में, हिंसा में बदलता है। और ये देश तपस्वियों का है, ये देश पुजारियों का नहीं है, ये देश पुजारियों का नहीं है। रियलिटी इस देश की ये है।
भले ही rahul gandhi बाद में ढोंग करते हुए नजर आए, मंदिर मंदिर जाते रहे, उनकी बहन प्रियंका वाड्रा भी, लेकिन ये देश जानता है कि अपने आप को दत्तात्रेय ब्राह्मण कहने वाले rahul gandhi और उनके सिपह सालार ये तर्क कहीं नहीं दे पाते कि एक पारसी बाप और ईसाई मां का बेटा सनातनी हिंदू या फिर ब्राह्मण कैसे हो सकता है। कल्पना कीजिए कि पिता से वंश चलता है, लेकिन जिसका न मां और न बाप, जिसका पिता पारसी, जिसकी मां ईसाई, वो ये ढोंग सनातन ब्राह्मण होने का, दत्तात्रेय ब्राह्मण होने की बात क्यों कर रहा है? दक्षिण से अपने आप को एक गोत्र क्यों जोड़ रहा है? और क्यों इसके परनाना ने कभी अपने आप को पंडित नाम जोड़ करके एक ऐसा खेल किया? तो क्या ये पूरा जो नेहरू का जो सनातन विरोध का एजेंडा था सालों से, उसे सोनिया आगे लेकर के चल रही है? मोदी जिस कदर सनातन करके ध्वजवाहक बनते जा रहे हैं, क्या वही सबसे बड़ी पीड़ा है? कमाल की बात यह है कि जेल जाने के भय में लालू प्रसाद यादव मंदिर मंदिर भटक रहे हैं। वैद्यनाथ धाम मंदिर में 21 लीटर दूध चढ़ा के आने के बाद थामे जो उनका गृह जिला है का मंदिर, प्रसिद्ध मंदिर है, वहां जाकर के घुटना रोप के आए हैं। बिहार के हर मंदिर में वो जाकर के दंडवत हो रहे हैं ताकि जेल जाने से बच सकें, बुढ़ापा जेल में उनका ना कटे, लेकिन राजनीतिक एजेंडा वो सनातन विरोध का चला रहे हैं। मुलायम सिंह यादव अपने आप को हनुमान भक्त कहते थे। बेटा एक समय यह कह गया कि न वो पूजा करता है न उसकी बीबी डिंपल करती है। आपने वो वीडियो कई बार देखा हो।
के और बैठा हूँ घर पे और क्या क्या मिल रहा हूँ।
Are you praying to your gods?
मैं भगवान मानता हूँ लेकिन मैं पूजा नहीं करता।
Is Dimple praying to her gods?
नहीं, वो भी मैं नहीं समझता इस बात को।
लेकिन अब एकाएक अखिलेश यादव भी अपने आप को सनातनी बताने लगे, लेकिन कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो कहते रहते हैं, जाति पूछ करके अपमानित करते हैं ब्राह्मणवाद के खिलाफ।
आप लॉ एंड ऑर्डर आप लॉ एंड ऑर्डर आप लॉ एंड ऑर्डर की बात आप लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, लेकिन बुलडोजर।
ए छोड़ो अपना कैमरा कहीं और ले जाओ, चलो उठाओ। हैं? तुम पिछड़े हो कि क्या? नाम क्या है तुम्हारा? नहीं, नाम बताओ इनका क्या है, नाम बताओ। हाँ मिश्रा जी, अरे मिश्रा जी कुछ तो शर्म करो, अरे कुछ शर्म करो यार, पत्रकारिता करो यार, पत्रकारिता करो।
दरअसल यही इन सब का ढोंग है। अब सवाल ये है कि ये पूरा मुद्दा तमिलनाडु से क्यों शुरू किया गया? क्या एजेंडा देश में एक किसी ढंग का विद्रोह कराने का, फसाद कराने का है, सिर्फ यहीं तक है, या फिर तमिलनाडु में सनातन द्रोह करा करके तुष्टिकरण और ईसाई वोट के सहारे वहां पर किसी भी हाल में एनडीए गठबंधन को रोकने, या यूं कहें कि भाजपा के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए, ताकि तीन दो सौ सत्तर बहत्तर सीट से कम bjp को आए और उसका खेल हो। क्या इसीलिए पत्रकारों के ऊपर हमले कराए जा रहे हैं? congress के सालों से पाले पोसे खैराती पत्रकारों का गैंग ये सलाह देता रहा कि टीवी चैनलों पे congress के प्रवक्ताओं को नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ज्यादातर टीवी चैनलों पर congress के प्रवक्ताओं से जब अतीत के सवाल किए जाते हैं तो वो निरुत्तर हो जाते हैं। rahul gandhi के रवैये पर जब सवाल किए जाते हैं तो वो निरुत्तर हो जाते हैं। इसका एजेंडा ये तय किया गया। सच ये है कि congress के प्रवक्ता सालों से कई टीवी चैनल पे नहीं जाते। अर्नब गोस्वामी या उसकी टीम के सामने आप कभी किसी congress प्रवक्ता को नहीं देखेंगे। रिपब्लिक के हिंदी और अंग्रेजी में congress प्रवक्ता नहीं दिखाई देते। जी news पे वो कभी नहीं दिखाई देते congress प्रवक्ता। टीवी 18 पे भी अक्सर नहीं दिखाई देते। कई जो उसके ऐसे एंकर हैं जिसको राष्ट्रवादी कहा जाता है। तो फिर जब congress ने पहले से बाइकाट किया हुआ है अपने प्रवक्ताओं को वहां भेजने के खौफ में, तो फिर ये एजेंडा क्यों चलाया गया कि हमने 14 एंकरों को बाइकाट किया है?
दरअसल बाइकाट किया है या खुद हो रहे हैं, ये असली चुनौती है। दरअसल congress के सिपाह सालार पत्रकार जो आजकल खलिहर हो चुके हुए हैं, वो एजेंडा चला रहे हैं। उन्हें लगता है कि टीवी चैनलों पर जो एड पार्टी की तरफ से दिया जाता है उसका कोई फायदा नहीं हो रहा है, वो यूट्यूबरों को दिया जाए। और उन खैरातियों ने congress के प्रवक्ताओं को अपना मंच देना शुरू कर दिया है। ये तमाम चीजें दिखती है कि इसके पूरे सार में तमिलनाडु से सनातन विरोध इसीलिए है। इसीलिए आप तमाम इस ऐसे खलिहर हो चुके खैरातियों को देखेंगे जो अपने यूट्यूब पे सनातन विरोध का एजेंडा चला रहे हैं। तो तमिलनाडु से उठा ये सनातन विरोध का एजेंडा यूँ ही है या इसके पीछे कोई बड़ा षड्यंत्र है? ये देश को आगाह करने वाली बात है कि सिर्फ चुनावी मुद्दा है या भारत के खिलाफ एक बड़ी साजिश है। किसी भी ढंग से मोदी को रोका जाए, क्योंकि इन सबको लगता है कि 24 में यदि narendra modi की सरकार वापस आ गई तो फिर इन सबका हस्त्र क्या होने वाला है। इसीलिए सनातन द्रोह से इस देश में उन्माद फैलाने की ये साजिश शुरू की गई है। और ये साजिश तमिलनाडु से ही क्यों शुरू की गई है, ये ठीक समझ में आता है कि कश्मीर के बदले कन्याकुमारी से rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा क्यों शुरू हुई और उस भारत जोड़ो यात्रा में भारत द्रोही कौन-कौन शामिल हुए थे, ये चीजें साफ दिखती है। इसीलिए इस पे नजर की जरूरत है कि आखिर सनातन द्रोह तमिलनाडु से क्यों शुरू हुआ और उसके साथ उत्तर भारत के कई क्षेत्रीय क्षत्रप क्यों शामिल हो गए। दरअसल इन सबको अपनी बर्बादी 2024 के बाद साफ दिख रही है। इसीलिए पूरा एजेंडा इस बात को लेकर के हर हाल में 270 से 272 से नीचे bjp को रोका जाए, क्योंकि स्वतः अपने बल पे वो सरकार ना बना सके, ताकि क्षेत्रीय क्षत्रपों के बीच दलाली करके, सेटिंग करके, वो राडिया टेप जैसा कोई कांड करके फिर से अपनी जमीन तैयार की जा सके। लेकिन देश सजग है। जिस तरह से सनातन गौरव बढ़ रहा है दुनिया में, आपको समझ में आ रहा होगा कि भारत का सौरभ कैसे बढ़ रहा है। लगातार दुनिया के मंच पर, जी ट्वेंटी के मंच पे जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी ने सनातन गौरव दुनिया को दिखाया, भारत को वो सब समझ में आया। इसीलिए भारत इन तमाम षड्यंत्रकारियों के हर षड्यंत्र को समझ रहा है कि तमिलनाडु से आखिर सनातन द्रोह का, सनातन विद्रोह का एजेंडा सोनिया और उसकी टीम ने क्यों शुरू किया है। ये विश्लेषण कैसा लगा, इसके कंटेंट पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।